नजर आएंगे। इस सब के इतर कांग्रेस ने बुधवार को ऐलान किया कि bharat jodo yatra का दूसरे भाग के रूप में bharat nyay yatra कांग्रेस पार्टी जनवरी 2024 की 14 तारीख से करने जा रही है, जो 20 मार्च तक चलती नजर आएगी। इस यात्रा के जरिए कांग्रेस पार्टी यहां पर 14 राज्यों से होकर के गुजरेगी, जिसमें करीब 6000 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी और इन 14 राज्यों में उत्तर प्रदेश भी पड़ता है। यहां पर दिनेश, ये चीज भी निकल के आ रही है कि एक और उत्तर प्रदेश में यूपी जोड़ो यात्रा कांग्रेस की जारी है, दूसरी ओर bharat nyay yatra जब होगी तो वो भी उत्तर प्रदेश से होकर के गुजरेगी। तो क्या इसके जरिए उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीटें, जहां सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें आती हैं और जहां कांग्रेस का सुपड़ा साफ माना जा रहा है, अमेठी गढ़ कही जाती थी आ, कांग्रेस का, उसे भी 2019 में हार गई थी, केवल रायबरेली बचा पाई। लेकिन यहाँ सोनिया गांधी के खराब स्वास्थ्य के कारण जिस तरह वे रायबरेली में सक्रिय नजर नहीं आई, उस पर भी माना जा रहा है कि अब खतरा कांग्रेस के लिए रायबरेली पर भी बढ़ गया है। कि यूपी जोड़ो यात्रा और bharat nyay yatra के जरिए यूपी में कुछ हद तक कांग्रेस वापसी कर सकती है?
बिल्कुल, और यहाँ पर जो चुनावी सरगर्मियां हैं और आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से छः महीने का वक्त भी यहाँ से नहीं बचा है और 14 जनवरी से bharat nyay या, यात्रा जो है rahulgandhi दोबारा से शुरू कर चुके कर रहे हैं। एक तरफ जहां bharat jodo yatra कर, कर चुके हैं इससे पहले दक्षिण से लेकर उत्तर तक, तो वहीं पूर्व से लेकर पश्चिम तक यह यात्रा रहने वाली है और इसमें उन, उन राज्यों में यहाँ से कांग्रेस पार्टी इस यात्रा को गुजारेगी जहाँ पर हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो रायबरेली और अमेठी गांधी परिवार का गढ़ माना जाता है, लेकिन जिस तरीके से 2019 के लोकसभा चुनाव में rahulgandhi को वहां से स्मृति ईरानी से हार का सामना करना पड़ा, उसके अलावा रायबरेली से सांसद सोनिया गांधी की स्वास्थ्य स्थिति ठीक ना होने के कारण वो लोगों के बीच जा नहीं पा रही हैं, तो कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं अपने संगठन को उत्तर प्रदेश में अब मजबूती देने की कोशिश कर रही है। पिछले दिनों जिस प्रकार से हमने देखा कि तमाम दूसरे दलों से जो नेता थे उनको तोड़कर यहाँ पर अजय रॉय कांग्रेस पार्टी में उनकी उनको शामिल करवाते नजर आए, तो कहीं ना कहीं यही नजर आ रहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले तमाम यात्राएं हैं उनके आधार के ऊपर यहां से कांग्रेस पार्टी इस मुद्दे को ज्वलंत रखना चाहती है और 2024 के लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं इसका फायदा जरूर देखने को मिलने वाला है।
बिल्कुल, यहाँ पर 2024 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस।